Kagaz Ki Kahani, आत्मकथा। मैं कागज़ हूँ। मेरा जन्म आज से लगभग 2000 वर्ष पहले हुआ था। उससे पहले लोग ईंट, चमड़ा, पेड़ की छाल, पत्ते, लकड़ी आदि पर लिखते थे। मिस्र के लोग लिखने के लिए पैपिरस नामक पौधे का प्रयोग करते थे। इसलिए बाद में मेरा नाम पेपर भी पड़ा। चीन में साइलून नामक व्यक्ति रहता था। वह एक दिन लकड़ी को काटकर उसे चिकना कर रहा था। उसे लकड़ी में रेशे दिखाई दिए। उसने सोचा कि इन रेशों की लुगदी से ऐसी चीज़ बनाई जा सकती है जिस पर लिखा जा सके। बहुत परिश्रम के बाद वह मुझे बनाने में सफल हुआ। साइलून ने मुझे जिस रूप में जन्म दिया था, वह मेरे आज के रूप जितना बढ़िया नहीं था। किंतु आज भी जिस विधि से मुझे बनाया जाता है, उसका मूल जन्मदाता साइलून ही था। मुझे बनाने वाले रेशों को सेल्यूलोज कहते हैं। यह एक प्रकार का फाइबर होता है। वैसे तो सेल्यूलोज सभी पेड़ पौधों में पाया जाता है, किंतु मुझे बनाने के लिए अधिकतर बाँस, चीड़, देवदार और स्प्रूस आदि पेड़ों की लकड़ी का प्रयोग किया जाता है। इसके अतिरिक्त फटे पुराने कपड़ों के रेशों से भी मुझे बनाया जाता है। मुझे बनाने के लिए पहले लकड़ी के बड़े बड़े लट्ठों को काटा और छीला जाता है। उसमें पानी मिलाकर आग पर उसकी लुगदी तैयार की जाती है। लुगदी को छानने के लिए उसे तार की जाली के पट्टों पर बिछाया जाता है। यह सारा कार्य हाथ से ही किया जाता था। इसके लिए जल में फाइबर अर्थात रेशे के तंतु मिश्रण को एक पर्दे से गुजारा जाता है ताकि पानी निकल जाए और पर्दे पर रेशों की एक चटाई बन जाए। इस चटाई में जो पानी बच जाता है, उसे दबाकर और सुखाकर मुझे बनाया जाता है। आजकल यह सारा काम मशीनों द्वारा होता है। जिस फैक्ट्री में यह काम किया जाता है, उसे पेपर मिल कहते हैं। हाथ से बना कागज़ मोटा और खुरदरा होता था, किंतु आजकल मुझे कई प्रकार का बनाया जाता है। मोटा, पतला, चिकना, खुरदरा, सफ़ेद रंग बिरंगा सादा, दानेदार, चमकीला, पारदर्शी आदि। छापे खाने के आविष्कार के साथ संसार में मेरी मांग बहुत बढ़ गई है। लाखों समाचार पत्र, पत्रिकाएँ, पुस्तकें, फार्म, चिट्ठी भेजने वाले लिफाफे पोस्ट कार्ड सब मुझसे ही बनते हैं। यही नहीं, आजकल मेरा उपयोग अन्य वस्तुएँ बनाने में भी किया जाता है, जैसे मोटे कागज़ के थैले, गत्ते के डिब्बे, लैंप शेड, पतंगें, paper plate, currency note, eco friendly बस्ते आदि। संसार की उन्नति में मेरा बहुत बड़ा योगदान है, किंतु मेरे कारण बहुत सी समस्याएँ भी हैं। संसार के करोड़ों लोगों में मेरी भारी मांग को पूरा करने के लिए हर वर्ष लाखों पेड़ काटे जाते हैं। इससे वनों का नाश होता है।
अब लोगों ने इसके कुछ हल ढूंढ निकाले हैं। पहला तो यह कि जहाँ तक हो सके मेरा उपयोग कम किया जाए। इसमें सबसे बड़ी सहायता कंप्यूटर ने की है। पहले जो दस्तावेज़ मोटी मोटी किताबें और फाइलें आदि कागज़ पर तैयार होती थीं, वे अब कंप्यूटर पर आसानी से सुरक्षित हो जाती हैं। महत्वपूर्ण बात यह है कि मेरा उपयोग एक बार कर लेने के बाद मुझे फेंका न जाए, उसकी फिर से लुगदी बनाकर मुझे दोबारा बनाया जाए। इसे रिसाइकलिंग या पुनर्निर्माण कहते हैं। इस विधि द्वारा बनाया गया मेरा रूप थोड़ा निम्न किस्म का अवश्य होता है, किंतु यह सस्ता होता है। इससे मेरी बचत होती है। यह थैले, चार्ट पेपर आदि बनाने के काम आता है। आप सबको चाहिए कि मेरा व्यर्थ उपयोग ना करें, अपने वनों को कटने से बचाएँ, धरती को प्रदूषण मुक्त बनाकर उस पर वर्षा करवाएँ।